So Hero Company अपने Xtreme 160R Stealth Edition का 2.0 को जो है Indian Market पे लॉंच कर चुकी है जिस पर कि आप लोग को नए Color Graphics देखने को मिलने वाले हैं और साथी साथ इस गाड़ी में आप लोग को नए Features भी देखने को मिलेंगे जैसे कि Bluetooth, Connectivity वगरा और भी काफी सारे चीज़ों जहे हैं आप लोग को इस गाड़ी में देखने को अब मिलने वाली है जो कि आगे मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ साथी साथ यहाँ पर pricing वगरा क्या कुछ increase किया गया है उन सभी चीज़ों के वारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले है तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा आगे आप लोग को बाइक से रिलिटेड ऐसी वीडियो की इन्फोर्मेसन दिखने को मिलती रहेंगी तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लोग प्राइस की बात करेंगे कि प्राइस यहां पर पहले मुकाबले क्या कुछ इंक्रीस किया गया है जो कि अभी जो है इसकी on road price 1,47,530 रुपए के आसपास में आती है तो on road price जो है 1,47 लग के आसपास में है तो price जो है यहाँ पर लगबग 7,000 रुपए पहले मुकाबले बढ़ाया गया है अब जो है आप लोग को इस गाड़ी में Bluetooth connectivity दी जाएगी जिस पर कि आप लोग को जो है location वगरा सारा कुछ देखने को मिल जागा तो यह जो है काफी battery अपडेट किया गया इस गाड़ी में जो कि अब जो है आप लोग को इस Extreme 160R Stealth 2.0 Edition में जो है अब आप लोग को Bluetooth connectivity दी जाएगी अब चलिए अब आप लोग इस color के वारें बात करें तो first of all आप लोग इस color को जो देख रहे है यह जो यह आप लोग को black के साथ साथ red का यहाँ पर combination दिया गया है जो कि देखने में गाड़ी काफी जादा attractive लग रही है खास करके इस गाड़ी का जो front का आप लोग को suspension दिया गया है इसको अगर आप लोग देखे तो यहाँ पर आप लोग को red color दिये जा रहे है साथी यहाँ पर आप लोग headlight के उपर नजट डाले तो यहाँ पर भी आप लोग को red color के graphics दिये जा रहे है साथी fuel tank पे जो extreme 160R लिखा गया है वो भी आप लोग को red color की देखने को मिलती है और साथी साथ side के panel पे देखे तो यहाँ पर भी आप लोग को red color देखने को मिल रही है तो overall इस गाड़ी के जो color combination है वो काफिधा बैतरिन कर दी गई है पीछे का जो grab rail है उसको भी यहाँ पर red color कर दिया गया है और side का जो आप लोग को trust दिख रहा होगा इसको भी यहाँ पर company ने red कर दिया है तो overall यह जो गाड़ी ही यह काफिधा बैतरिन लग रही है यही पर दोस्तों आप लोग इस गाड़ी के alloy wheel पे नज़र डाले तो यहाँ पर आप लोग को इस गाड़ी में black color के alloy wheel के साथ साथ red color के stripping दी गई है और यही पर आप लोग देखे इस गाड़ी का जो engine guard है इस पर भी आप लोग को red color के ग्राफिक दिये गए है साथी इस गाड़ी का जो engine head है वहाँ पर भी आप लोग को red color दिये गए है तो overall इसकी जो black color और red color की जो combination है वो काफे दा यहाँ पर बैतरिन लग रही है अब यहाँ पर आप लोग changes को देख सकते हैं तो सबसे पहला changes जो आप लोग को यहाँ पर knuckle guards का देखने को मिलेगा जो कि अब आप लोग को stealth edition 2.0 में जो है knuckle guards देखने को मिलने वाले है साथी इसका जो engine guard है उसको यहाँ पर design को change कर दिया गया है जो कि पहले मुकाबले जो है काफी दा different यह देखने में लग रहा है और overall यह जो गाड़ी है यह देखने में काफी दा attractive लग रही है तो यह जो extreme 160R की stealth edition 2.0 है इसमें आप लोग को कुछ इतने ही changes देखने को मिलेंगे जो कि आप लोग को color का देखने को मिलेगा साथी साथ इस पर Bluetooth connectivity दी जाएगी और इसका साथ इस पर आप लोग को knuckle guards देजाएंगे तो कुछ इतने ही आप लोग को changes देखने को मिलेंगे बाकि यह जो गाड़ी यह पूरी पहलेक्त रही है जिस पर कि आप लोग को fully digital meter console दिया गया है साथी साथ इस पर आप लोग को USB charging point भी दिया गया है जासे कि आप लोग phone वेगरा को charge कर पाएंगे साथी साथ यह जो गाड़ी यह single channel ABS के साथ आती है और इस गाड़ी में आप लोग को side stand engine cut off sensor देखने को मिल जाता है लाइटिंग सेटप के बारे में बताओ तो इस गाड़ी में आप लोग को all LED light का सेटप दिया गया है जो कि front में भी आप लोग को LED head lamp देखने को मिलता है रेर पे LED tail lamp और गाड़ी का जो चारों indicator है वो भी आप लोग को LED की देखने को मिलने वाली है चलिए अब हम लोग engine के बारे में बात करें तो engine आप लोग को पहले एक तरही देखने को मिलने वाला है जो कि engine में कोई भी यहाँ पर changes नहीं किया है engine की बात करी जाए तो इस पर आप लोग को 163cc का air cool BS6 engine देखने को मिलेगा जिसकी maximum power की बात करी जाए तो लगबग जो हैं आप लोग को 15bhp तक की power देखने को मिलेगी और maximum torque की बात करी जाए तो 49m तक का देखने को मिल जाएगा और इस गाड़ी पर आप लोग को 40-45 तक की miles तो easily देखने को मिल जाएगी एंड इस गाड़ी का बहुत ही बड़ा एक एडवांटेज यह है कि इस गाड़ी में आप लोगो की की स्टार्ट देखने को मिल जाता है बाकी यह जो गाड़ी है यह 5-speed gearbox के setup के साथ आती है बाकी यह जो गाड़ी है दोस्तों यह पूरी तरीके से exact पहलेक तरह ही है सिमलर आप लोगो पहलेक तरह ही टायर वगरा देखने को मिलेंगे सिमलर आप लोगो पहलेक तरह ही suspension दिया गया है साथी breaking system वगरा भी आप लोगो अप लोगो सब्च्विस सिमलर जह है पहलेक तरह ही देखने को मिलेगा तो इस extreme 160R style tradition 2.0 में जो है changes के नाम पे सिरफ पॉर्ट सिप आप लोगो यहाँ पर color graphics में देखने को मिलेगा साथी इस पर जो आप लोगो Bluetooth connectivity दी जा रही है और इस गाड़ी पर जो आप लोगो नकल गार्ट दिया जा रहा है इसके अलावा यहाँ पर ज्यादा कुछ difference आप लोगो देखने को नहीं मिलेगी नॉर्मल जो extreme 160R आती है उससे यहाँ पर आप लोगो ज्यादा कुछ difference वगरा देखने को नहीं मिलेगा बाकी आप लोगो यह stealth edition 2.0 कैसे लगी नीचे कौन बॉक्स में जरूर लिखेगा साथी साथ अगर आप लोग का कोई भी सवाल या सुझा हो तो उसके बारे में भी नीचे कौन बॉक्स में लिख सकते हैं तो इस वीडियो को दोस्तों फिलाल हम लोग यहीं तक रखते हैं वीडियो अगर आप लोग को पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देजेगा चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देजेगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना ही है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन, वंदे मातरम and also right save